नवश्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ कि आप सबची होंगे तो आपने जैसे कि देख लिया होगा टाइटल में आज मैं बात करने चारी हूँ शुगर प्रोडक्ट के बारे में तो प्लीज वीडियो गंटक्स देखेगा एम शुर आपको वीडियो पसंद आपके लिए हैल्पोल भी होगी तो चलिए दोल्स दो फड़ावट से देख लेते हैं इन सभी मेकप रोड्स की लिंक में आपको दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है तो प्लीज आप एक बार चेक्षद कर दीजिएगा तो चलिए फड़ावट से देख लेते हैं तो खास बात एक और भी है मैं आपको दिखा देती हूं इसमें आपको एक पाउच भी मिल जाता है इस तरीके से यह सिल्वर कलर के पाउच में या वाइटल के पाउच में आपको यह सब ही प्रोड़क्ट रिसीव होते हैं साथ में हिलाँ पर शुगर का लेवल भी लगा काफी है और असानी से मतलब आप इससे अपने बड़े जो कर सकते हो मतलब काफी बार ऐसा होता है चोटी मोटी चीज़े होते है प्रोड़क्ट की वो टूटने का ड़ रहता है लेकिन इस पाउच में काफी आपको मतलब प्रोड़क्ट अच्छे से रखने के लिए हल मिल और ये प्रोड़क्ट रखने के लिए भी काफी ज़्यादा अच्छा है सेफटी के साथ आपके प्रोड़क्ट जो है वो रखे जाएंगे ये चीज़ मुझे बहुत जादा अच्छी लगी है तो चलिए बड़ा-फट से इसे ओपन कर लेते हैं और हाँ फ्रेंड्स इसकी मेरे helpful वीडियो वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे डांस के और एक्टिंग के तो प्लीज वहाँ पर फॉलो जुरूर कर लीजेगा तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेती हूं तो इसक्रीके से असानी से ये जो किट है ओपन हो जाती है और ये देखे इसक्रीके से किट है मु ये चीट शीट क्लेरिफाइंग मास्क है मैं जब इसे लगाऊंगी तो इंस्टाग्राम रिल्स पर ये शौट की वीडियो में शेर कर दूँगी तो ये बहुत ही अच्छा है लग रहा है देखने में काफी अच्छा लग रहा है मुझे तो दूसरा जो इसमें अच्छल है या नहीं है तो उसके बाद इसमें आपको मिल जाता है ग्लोस बॉस 24 आर आइलाइनर 01 ब्लैक इन ब्लैक शेर्ड है यहां पर आप देख सकते हो यह आईलाइनर है पैकेशिंग काफी जाद अच्छी है सभी प्रोडक्ट की सभी चीजर यहां पर मेंशन की गई जाता अच्छा लगा है एक प्लास्टिक शेर्ड भी दी गई है काश इसमें मिरर भी होता तो और जाता अच्छा होता और यह वाला जो शेर्ड है यह मेरा शेर्ड है आप देख सकते हैं अभी आपको अच्छे संदर दान आएंगा लेकिन मेक टुटोरियल में आप इसे द इंडान के लिए बहुत अच्छा है पिग्मेंटेशन आप देख सकते हैं वाव काफी जाद अच्छी है इसकी हाइलाइटर की तो यह हाइलाइटर में ने परचीस किया है नेक्स में ने परचीस किया है यहाँ पर यह है इसमें मसकार आपको मिल जाता है अप्टाउन करल मसकारा 01 ब्लैक ब्यूटी शेड है और चलिए मैं इसे लगा कर भी दिखाती हूँ आपको तो यह मसकारा का एप्लिकेटर है बहुत ही क्यूट सा स्मॉल सा मसकारा है इस तरीके से इसका एप्लिकेटर है आप देख सकते हूँ तो चलिए लगा कर भी देख लेते हैं लेंग इसने काफी अच्छी दी है लेश्रियस को अच्छा मसकारा है next मैंने lip shade purchase की है इससे पहले भी दोस्तों मैंने sugar के कुछ product का review share किया हुआ है और भी मैंने sugar के जितने भी lipstick अभी तक purchase की है सबका review मैंने अपने चाल पर share किया हुआ है सबके hands watches, lips watches सभी चीज़े share की हुई है तो video की playlist को check जरूर कर दीजेगा दोस्तों और instagram reels पर भी आपको ये सभी चीज़े मिल जाएंगी और मेरा जो shade है ये sugar की lipstick में मैं आपको बता देती हूँ ये वाला beautiful सा shade है red color में आप इसे बोल सकते हो हो सकता है camera में थोड़ा सा आपको change नजर आए और मेरा जो shade है 10 drop dead red shade है ये red color का shade है और ये cute सी lipstick में ने purchase किया इसका hands watch मैं आपको करकर दिखा देती हूँ ये देखिए ये इसका hands watch है ये देखिए कितना pigmented है ये shade काफी beautiful red color है और sugar की सभी lipstick मुझे अब दक बहुत जादा पसंद आई है क्योंकि ये waterproof, smudge-proof होती है और इसले भी मुझे ये lipstick बहुत जादा अच्छी लगी है ये वादा shade नहीं था शहाद मेरे पास और ऐसा मुझे लग रहा है तो ये वादा shade में ने purchase किया है साथ ही इसमें आपको एक quench introducing quench एक card मिल जाता है जिसमें सभी चीज़ा मेंशन की गई है made in korea 100% vegetarian cruelty free, toxin free, paraben free product बनाती है ये और इनकी website का link भी दिया गया है तो ये यसी cute सा card मिला है और इस pouch में अगर foundation या BB cream होती तो शहाद ये complete make-up kit होती या wedding kit होती और अदर्वाइस तो जितने भी product हैं अच्छे लगे हैं मुझे चलिए अब मैं काजल और liner का भी hand wash आपको करकर दिखा देती हूँ तो सबसे पहले मैं काजल को open कर लेती हूँ जब भी आप कोई नया product इस्तेमाल करती हैं शाहिए skincare हो, makeup का हो, hair care का हो तो उसका patch test ज़रूर कर देखिएगा मैं हमेशा बोलती हूँ और उसके ingredient की list पे अच्छे से पढ़ लीजेगा इस तरी किसे इसकी packaging है तो इसका hands wash दिखा देती हूँ यह देखिए वाव काफी ज्यादा jet black है काजल तो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया अच्छा लग रहा है काजल जैसा मैंने expect किया था sugar के product से तो यह काफी अच्छा काजल है तो चलिए मैं इसे लगा कर देख लेती हूँ वाव काफी अच्छा ज्यादा काजल है वन स्वाइप में ही न अच्छा color देता है pigmentation काफी ज्यादा अच्छी है मुझे अच्छा लगा है अब बात कर लेते हैं liner की और इस तरीके से liner भी open कर लेती हूँ इसका भी hands उच करकर देख लेती है वाव यह भी काफी ज्यादा jet black है अब देख सकते हूँ काजल से भी ज्यादा black लगा है और वन स्वाइप में ही काफी अच्छा color दिया है आप देख सकते हैं वैसे तो मैं लगा जो कि यू लाइनर लेकिन यह वाला नहीं लगाया है मालियाओं का लगाया है एक बट्राई कर लेते हैं इसी के उपर इस तरीके जो टिप होती है न मुझे बहुत जादा अच्छी लगती है विंग आई-लाइनर बहुत अच्छे से बन जाता है इसकी ब्रश काफी जादा अच्छी लगी है मुझे लाइनर की तो यह काफी अच्छा जट ब्लेक आई-लाइनर है यह भी तो वैसे तो यह मुझे दोस्तो जो sugar की make-up kit है काफी जादा अच्छी लगी है सबी प्रोडक्त भी है इसमें लेकिन अगर इसमें फाउंडेशन बी-बी या सी-सी क्रीम भी होती तो ये एक कम्प्लीट पाउच कहला दी कम्प्लीट मेकप पाउच जो है आपका तयार हो जाता और फाउंडेशन जो मुझे अलग से लेना होगा मैं सुछ रहे हैं इसमें का अब भी सवाल पूछना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पर भी मैसेज करके मुझे सकते हैं वहां भी मुझे जरूर फॉलो करते हैं वहां पर भी मैं सुपर डूपर एक्टिव रहती हूं सभी के कॉश्चन्स का इतलाई भी करती हूं तो प्लीस दो मुझे करते हैं रहते हैं जो आछके मुझे जरूर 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 को भी मुझे जरूर लगाएं भी मैं सराणा चाहते हैं विश्चन्स का आपड़市 एंस्टाप